आज क्या हुआ कि आधी लौकी रखी हुई थी, क्योंकि मैंने सब्ज़ी बनाई थी और आधी लौकी बचाकर रख दिया था तो उसका समझ में नहीं आ रहा था कि मैं इसका करूँ क्या। तो थोड़ी देर सोचने के बाद मुझे कुछ इस तरीके से ये लाजवाब सा नाश्ता बनाने की सूझी। तो चलिए आपके साथ भी ये रेसिपी शेयर करती हूँ, जो बनी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी। आप भी बनाकर खाइएगा, पसंद आए तो वीडियो को आगे भी ज़रूर शेयर कीजिएगा। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर अभी तक आपने मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल भी ना भूलें। देखो, जब ये लौकी बच जाए या लौकी की सब्ज़ी खाने का मन ना करे तो लौकी को कुछ इस तरीके से छीलने के बाद छोटे छोटे टुकड़ों में कट कर लेना है और एक आलू को भी छील कर ऐसे बड़े बड़े टुकड़ों में कट कर लेना है। छोटे ही टुकड़े में कट कर लीजिए क्योंकि इसे हमें पीसना ही है तो इसे मिक्सी के जार में डालना है। जितना आसानी से आ जाए उतना ही डालिए। मैं तो सारे के सारे ही डाल रही हूँ क्योंकि बहुत ज़्यादा नहीं कट किया है। एक आलू और आधी लौकी है। तो अभी इसको मिक्सी के जार में डाला और थोड़ा सा पानी डालकर इसे इस तरीके से पीस लिया। अब चावल डालना है तो भीगे हुए चावल मैंने लिए हैं एक कटोरी के करीब। इसमें थोड़ी सी दही डालेंगे और इसको भी एकदम बारीक पीस लेंगे। चावल में पानी का यूज़ नहीं किया है क्योंकि हमें दही भी डालना है तो मैंने दही के साथ ही पीस लिया है। अगर पानी का ज़्यादा यूज़ करेंगे तो बैटर पतला ही होता जाएगा। तो इस तरीके से बैटर तैयार कर लेना है। इसमें बारीक कटी हुई प्याज डालना है, बारीक कटे हुए टमाटर, बारीक कटी हुई शिमला मिर्च, एक या दो हरी मिर्च जितना तीखा करना हो, नाश्ता तीखा पसंद है तो हरी मिर्च ढेर सारी डाल लीजिए। मुट्ठी भर हरा धनिया डालेंगे, नमक स्वादानुसार डालेंगे और थोड़ी सी पिसी मिर्च डालेंगे। आधा चम्मच बेकिंग पाउडर डालकर इसे अच्छे से मिक्स जब सारी चीज़ों को अच्छे से मिला लेंगे, तब हमें पता चलेगा कि इसमें हमें बेसन कितना डालना है, क्योंकि बेसन हमें बहुत ज़्यादा नहीं डालना है तो दो से तीन चम्मच के करीब ही बेसन डालना है। आप चाहें तो ये नाश्ता ऐसे भी बना सकते हैं और अगर कलरफुल बनाना है तो थोड़ी सी हल्दी डाल दें, क्योंकि इससे भी नाश्ता देखने में अच्छा लगता है और बिना हल्दी के बनाएँगे तो भी टेस्टी healthy रहता है। तो हल्दी भी डाल दिया है, इसको अच्छे से मिक्स कर लिया है। कुछ इस तरीके से ये बैटर तैयार हो जाए, फिर इसका हमें chilla बना लेना है। बैटर में हमने बेकिंग पाउडर का यूज़ किया है तो इसे हम फटाफट से बना सकते हैं। डोसा तवा गरम करेंगे या नॉन स्टिक तवा गरम करें, घी लगाकर या तेल लगाकर इसे चिकना कर लें, थोड़ा सा बैटर डालें और कुछ इस तरीके से इसे फैलाएँ। गैस के फ्लेम को मीडियम रखें ताकि ये जले नहीं। लगभग दो मिनट का टाइम लगेगा एक साइड में सिकने में। जब ये एक साइड अच्छे से सिक जाए तो ऊपर से थोड़ा सा तेल डालें और इसे फटाक से पलट दें। अब आप देख सकते हैं लौकी, आलू और चावल से बना हुआ ये नाश्ता कितना टेस्टी लग रहा है देखने में ही। तो सोचिए खाने में ये कितना ज़्यादा टेस्टी होगा। ये healthy है, टेस्टी है और बनाना भी आसान है। जब भी सब्ज़ी खाने का मन ना करे आप लौकी से ऐसा नाश्ता बना सकते हैं। ये chilla बहुत ही टेस्टी लगता है, एक बार खाएँगे बार बार बनाना पसंद करेंगे। तो इसी तरीके से सारा chilla तैयार करना है और इसे अपनी मनपसंद किसी भी चटनी के साथ सर्व करें, खट्टी तीखी चटपटी चटनी के साथ या केचप के साथ।
खाएंगे, मजा आ जाएगी। तो फटाफट से आप भी ये नाश्ता बनाइए, खाइए और मुझे कमेंट करके बताइए कि आपको ये लाजवाब सा नाश्ता कितना ज़्यादा पसंद आया। तो सोच क्या रहे हैं, लौकी का सीजन है, लौकी ही लौकी मिल रही है, तो फटाक से बाजार से लौकी लाइए। अगर घर में है तो फटाक से छीलिए, काटिए, पीसिए और ये नाश्ता बना करके खाइए। और फटाफट से कमेंट करके बताइए कि आपको ये नाश्ता कितना ज़्यादा पसंद आया और ये रेसिपी आपको पसंद आए तो वीडियो को आगे भी जरूर शेयर कीजिएगा। तो मिलते हैं ऐसे ही टेस्टी टेस्टी लाजवाब एकदम नई रेसिपी के साथ नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय।